माद्य प्रदेश में एक अजीबो गरी मामला सामने आया है यहाँ पर CM हेलप लाइन 181 पर एक अलग ही शिकायत की गई है मामला हर्दा का है जहाँ पर एक व्यक्ती ने महेंगी शराब होने के चलते ये शिकायत दर्ज कराई है दरसल हर्दा जिले के क्युवक ने 181 पर आवेदन दिया है कि शराब दुकान पर तैकीमत से जादा रुपे पर शराब दी जा रही है शिकायत करता का कहना है कि उसने इसके शिकायत पहले भी की है लेकिन अब तक कोई कारवाई नहीं हुई है हर्दा में अपनी तरह का ये पहला मामला है जब किसी शिकायत करता ने शराब के महंगी होने पर सीम हल्प लाइन पर शिकायत की हो इस शिकायत की चर्चा सभी ओर हो रही है वही हर्दा के आपकारी अधिकारी ने शिकायत पर साफ कर दिया है कि आपकारी अमला और सभी ठेके दारों को इस पश्ट निर्देश दिये हैं और खरगौन से एक बड़ी खबर यहाँ पर मानवता को शर्मसार करने वाला एक ऐसा मामला सामने आया जिससे की इंसानियत शर्मसार हो जाए दो दिन के मासूम बच्ची यहाँ पर नदी किनारे पड़ी हुई मिली और यह नवजात तड़प रही थी लावारिस हालत में इस नवजात के मिलने से अलाके में अलाद पाने की चाहत में मंदिरों से लेकर दरगाहों तक की चौखट पर दुआएं मांगते रहते हैं लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जो आलाद से महस इसलिए पीछा छुडाने का पाप कर बैठते हैं क्योंकि उन्हें बेटी नहीं बेटे की चाहत होती है ऐसा ही एक मामला सामने आया है खरगोन जिले के खामखेडा इलाके से जहां सड़क किनारे दो दिन की नوجात लाडली तरपते हुए मिली उसे बेटी होने की सजा मिली है उसकी कल्यूगी मा ने किरगाओं और मुल्ठान के बीच लावारिस हालत में पलाश के पत्तों पर रखकर छोड़ दिया बेटे की चाहत में इंसानियत को शर्मसार कर दिया मासूम के रोने की आवाज सुनकर इसकी सूचना प्रशासन को दी गई रहगीरों की सूचना पर मौके पर पहुंची पुलिस ने मुल्ठान स्वास विभाग के सहयोग प्रात्मी कुप्चार के बाद जिला स्पिताल के NICU वार्ड में भरती कराया यहां मासूम की हालत अब बहतर है मासूम की हालत अब ठीक है समय रहते इलाज से उसे बचा लिया गया लेकिन वो अभी भी उसी गोत की तलाश कर रही है जहां वो सुकून से जपकी ले पाए वो पूछ रही है